इंग्लिश कैसे सीखें यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस क्लास में हम इस स्टोरी के एक एक वर्ड का उच्चारण लिखकर इसे ट्रांसलेट करेंगे, जिससे आपको इंग्लिश पढ़ने के साथ साथ उसकी मीनिंग भी निकालना आसानी से आ जाए और आप इंग्लिश में वाक्य बनाना सीख जाएं। इस क्लास में हम ढेर सारी वर्ड मीनिंग्स और सेंटेंसेस को सीखेंगे। इसी के साथ आप कर दीजिए इस वीडियो को लाइक और मैं करता हूं शुरू। englishreading, क्योंकि ये वीडियो ट्रांसलेशन के साथ साथ रीडिंग की भी है। वंस, वंस एक बार, वंस का मतलब होता है एक बार। There was a kind hearted farmer. There was a kind hearted farmer. एक दयालु हृदय का किसान था। देयर की यहाँ कोई खास मीनिंग नहीं है। वॉज का मतलब था, आ का मतलब एक, काइंड का मतलब दयालु, हार्टेड दिल का या फिर हृदय का, फार्मर किसान। मेनी टाइम्स, मेनी टाइम्स बहुत बार, मेनी टाइम्स का मतलब है बहुत बार, बहुत बार। He would help, he would help वह मदद करता। हेल्प का मतलब होता है मदद करना, मदद करना। The other farmers, the other farmers दूसरे किसानों की, अदर का मतलब है दूसरे, फार्मर्स किसानों की। In their fields, in their fields उनके खेतों में, देयर का मतलब है उनके, फील्ड्स खेतों, इन में। He used to help, he used to help वह मदद किया करता था। सिक पीपल, सिक पीपल बीमार लोगों की, सिक का मतलब होता है बीमार, पीपल लोग। And would always feed, and would always feed और हमेशा खिलाता। ऑलवेज का मतलब है हमेशा, फीड का मतलब होता है खिलाना। द हंग्री, द हंग्री भूखों को, हंग्री का मतलब होता है भूखा।
He also liked, he also liked, वह पसंद भी करता था। टू गिव, टू गिव देना, गिव का मतलब होता है देना, लाइक का मतलब पसंद करना, पसंद करना, लाइक्ड है तो पसंद करता था, ऑल्सो का मतलब भी, वह देना भी पसंद करता था। Love and care, love and care, प्रेम और देखभाल। टू एनिमल्स, टू एनिमल्स, जानवरों को, एंड बर्ड्स, एंड बर्ड्स, और पक्षियों को, वो जानवरों और पक्षियों की भी देखरेख और उन्हें प्रेम करता था, हम ऐसा कह सकते हैं। वन डे, वन डे, एक दिन, एक दिन। The farmer went, the farmer went, वो किसान गया, वेंट का मतलब है गया। To a nearby village, to a nearby village, पास के गांव में, नियर बाई का मतलब है पास के, विलेज गांव। As he was returning, as जैसा कि, he was रिटर्निंग, वह लौट रहा था। रिटर्न का मतलब होता है लौटना या फिर वापस आना, वॉज रिटर्निंग है तो लौट रहा था। ही सॉ, ही सॉ, उसने देखा, सॉ का मतलब है देखा, सॉ सी का सेकेंड फॉर्म है, सी का मतलब होता है देखना, सॉ है तो देखा। An injured snake, an injured snake, एक घायल सांप को, इंजर्ड का मतलब है घायल, स्नेक सांप। On the road, on the road, सड़क पर, ऑन का मतलब है पर, रोड सड़क। It seemed that, it seemed that, ऐसा लगता था कि, सीम का मतलब होता है लगना, it seemed that है तो ऐसा लगता था कि, when the snake, when the snake, जब वह सांप, was crawling, was crawling, रेंग रहा था। क्रॉल का मतलब ऐसे होता है रेंगना। वॉज क्रॉलिंग है तो रेंग रहा था यानी जा रहा था। Across the road, across the road सड़क के पार। अक्रॉस का मतलब है पार, रोड सड़क के। Some bullock cart, some bullock cart कोई बैलगाड़ी। सम का मतलब यहां पर होगा कोई, बुलक कार्ट बैलगाड़ी, बैल गाड़ी। Had run over, had run over कुचल गई थी या फिर उसके ऊपर से गुजर गई थी। रन ओवर का मतलब होता है कुचलना या फिर ऊपर से गुजर जाना। द क्रिएचर, द क्रिएचर इस प्राणी के, क्रिएचर का मतलब होता है प्राणी। ऐसा लगता था कि जब ये सड़क पार कर रहा था तो कोई बैलगाड़ी इस प्राणी के ऊपर से गुजर गई। लकीली भाग्यवश, लकीली का मतलब है भाग्यवश, भाग्यवश। The snake was alive, the snake was alive सांप जिंदा था। अलाइव का मतलब होगा जिंदा या फिर जीवित, वॉज था। बट लेकिन, it was unconscious, it was unconscious ये बेहोश था। अनकॉन्शियस का मतलब होगा बेहोश, वॉज था। इट्स वुंड्स, इट्स वुंड्स इसके घाव, वुंड्स का मतलब होता है घाव। वर ब्लीडिंग, वर ब्लीडिंग खून बहा रहे थे यानी इसके घाव से खून निकल रहा था। ब्लीड का मतलब होता है खून निकलना, खून निकलना। The kind farmer, the kind farmer वो दयालु किसान। जेंटली रैप्ड, जेंटली आराम से, जेंटली का मतलब है आराम से, आराम से। रैप्ड लपेटा, रैप का मतलब होता है लपेटना, रैप्ड है तो लपेटा। The injured snake, the injured snake उस घायल सांप को। In a cloth, in a cloth किसी कपड़े में।
And took it home, and और टूक ले गया, इट इसे, होम घर, एट होम, एट होम घर पर। The farmer washed, the farmer washed किसान ने धोया। वॉश का मतलब होता है धोना, वॉश्ड है तो धोया। एंड और put some medicine, put some medicine और दवा लगाई। पुट का मतलब यहाँ पर होगा लगाना, ऐसे तो पुट का मतलब होता है रखना, लेकिन यहाँ पर होगा लगाना। सम कुछ, मेडिसिन दवा। On its wounds, on its wounds इसके घावों पर या फिर इसके जख्मों पर। वुंड्स का मतलब जख्म भी हम कह सकते हैं। देन फिर ही लेफ्ट, ही लेफ्ट उसने छोड़ दिया। लेफ्ट का मतलब होता है छोड़ दिया, छोड़ दिया। लेफ्ट लीव का सेकेंड फॉर्म है, लीव का मतलब होता है छोड़ना, लेफ्ट है तो छोड़ दिया। द स्नेक, द स्नेक उस सांप को, एट होम, एट होम घर पर। एंड वेंट, एंड वेंट और चला गया, to the market, to the market बाजार, मार्केट का मतलब होता है बाजार। To get some milk, to get some milk कुछ दूध लाने के लिए। गेट का मतलब होता है लाना या फिर पाना, सम कुछ, मिल्क दूध। फॉर इट, फॉर इट इसके लिए, किसके लिए? उस सांप के लिए। व्हेन जब, he came back, he came back वह वापस आया। केम का मतलब आया, बैक वापस। द स्नेक, द स्नेक वो सांप, हैड बिकम, हैड बिकम हो गया था, कॉन्शियस होश में। कॉन्शियस का मतलब होगा होश में, अनकॉन्शियस का मतलब होता है बेहोश, कॉन्शियस का मतलब होश में। बिकम हो गया, हैड बिकम है तो हो गया था। It bit the farmer, it bit the farmer, उसने किसान को काट लिया। बिट बाइट का सेकेंड फॉर्म है। बाइट का मतलब होता है काटना और बिट है तो काट लिया the farmer किसान को। And he died, and he died और वो मर गया। डाइड का मतलब होगा मर गया। इंस्टेंटली, इंस्टेंटली तुरंत ही। इंस्टेंटली का मतलब होता है तुरंत ही, और वह तुरंत ही मर गया। The villagers said, the villagers said गांव वालों ने कहा। विलेजर्स का मतलब है गांव वाले, गांव वाले। सेड कहा। सैडली दुख से, सैडली का मतलब है दुख से। गांव वालों ने दुख से कहा। दैट कि the farmer was a good person, the farmer वो किसान, वॉज था, अ गुड पर्सन एक अच्छा आदमी। गुड का मतलब है अच्छा, पर्सन आदमी। बट लेकिन, he did not know, he did not know लेकिन वह नहीं जानता था। बट का मतलब है लेकिन, did not know नहीं जानता था। वन थिंग, वन थिंग एक चीज, थिंग का मतलब है चीज, वन एक। दैट कि an evil creature, an evil creature एक बुरा प्राणी। एविल का मतलब होगा बुरा, या फिर जिसे हम कह सकते हैं दुष्ट। एक दुष्ट प्राणी। नेवर चेंजेस, नेवर चेंजेस कभी नहीं बदलता है। नेवर का मतलब होता है कभी नहीं, चेंजेस बदलता है। इट्स नेचर, इट्स नेचर अपने स्वभाव को। नेचर का मतलब है स्वभाव। एक नेचर का मतलब होता है प्रकृति, और दोनों का मतलब यहाँ पर सेम होगा। प्रकृति का भी मतलब यहाँ पर स्वभाव ही होगा। तो गांव वालों ने दुख से कहा कि वो किसान एक अच्छा आदमी था, लेकिन वो एक बात नहीं जानता था कि बुरा प्राणी कभी भी अपने स्वभाव को नहीं बदलता है।
उम्मीद करता हूँ इस क्लास में बताई गई वर्ड मीनिंग्स आपको अच्छी लगी होंगी। सबसे अच्छा वर्ड कौन सा लगा इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसी तरह की वीडियोस के साथ साथ ढेर सारी रीडिंग की, ट्रांसलेशन की और बहुत सी इंग्लिश सीखने वाली वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो किसी न किसी अपने एक दोस्त को, मित्र को, परिवार वाले को शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।